जय नमो बुद्धा। मन में गलत विचार आते हैं, नहीं चाहते फिर भी आ जाते हैं। कभी गलत विचार, कभी गंदे विचार, परेशान हो गए हो तो आज इस परेशानी का अंत हो जाएगा। सोचो यह मन तुम्हारा घर है, क्या तुम्हारे घर में तुम्हारे इजाज़त के बिना कोई भी घुसा चला जाता है? नहीं ना। अगर कोई ज़बरदस्ती तुम्हारे घर में घुसने की कोशिश करे तो तुम क्या करोगे? तुम उसे हर कीमत पर अपने घर से बाहर निकाल दोगे, यही करोगे ना? या बैठकर सोचोगे कि अरे मेरे घर में कोई मेरे बिना इजाज़त घुस आया है, अब मैं क्या करूँ? सुनने में कितना अजीब लगता है, लेकिन तुम्हारे मन के साथ तो यही हो रहा है। कोई गलत आदत, गंदी आदत छोड़नी है, लेकिन जैसा ही अकेले होते हो ना, वह गलत विचार, गंदे विचार तुमको घेर लेते हैं। ज़िंदगी में थोड़ी सी भी परेशानी आती है, तुम्हें टेंशन होने लगती है, तो नेगेटिव विचार तुम्हारे दिमाग में घर कर जाती है। मन में आने वाले विचार ही हमारी ज़िंदगी बना भी सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं। रात को आपको मन में विचार आता है कि सुबह जल्दी उठना है, यह आपके मन की आवाज़ है, क्योंकि मन जानता है कि सुबह उठना आपके लिए अच्छा है। लेकिन सुबह यही मन आपको कहता है कि थोड़ा देर और सो लिया जाए। अपने मन से पूछो कि जब सुबह सोना ही था, रात में यह मेरे मन में विचार क्यों आया कि सुबह जल्दी उठना चाहिए? क्योंकि मन आपका दोस्त है, यह आपको हमेशा खुश देखना चाहता है। रात में जब सोने जाते हैं तो यह मन चाहता है कि आप सुबह जल्दी उठें और अच्छे दिन की शुरुआत करें ताकि आप खुश रहें। और सुबह वही मन चाहता है कि आपको किसी प्रकार की तकलीफ़ ना हो और आप आराम से सोते ही रहें। यह मन आपको परेशानियों से बचाना चाहता है, यह आपका दुश्मन नहीं, आपका मित्र है। यह आपको कभी भी कोई भी मुश्किल काम करने ही नहीं देगा। यह आपको मन में डर पैदा कर देगा ताकि आप उस मुश्किल काम से पीछे हट जाओ। लेकिन यह मन नादान है, यह नहीं जानता है कि मुश्किलों से पीछे हटना, मुश्किलों से भाग जाना ज़िंदगी नहीं है। यह मन नहीं जानता कि क्या सही है और क्या गलत है। यह बस चाहता है कि आप खुश रहो। तो यह आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप अपने मन को समझाओ, उसको बताओ कि क्या सही है और क्या गलत। मन में गंदे गंदे विचार आते हैं, क्यों? क्योंकि मन को लगता है कि आपको इनसे खुशी मिलती है। ये गंदे विचार आपको गलत रास्ते पर ले जाते हैं। मन में कभी-कभी ज़िंदगी को ख़त्म करने का विचार आता है, क्यों? मन को लगता है कि आप चारों तरफ से मुश्किलों से घिर चुके हो और आपके पास बचने का यही एक रास्ता है। यह मन तुम्हारा दोस्त है जो हमेशा तुम्हारा भला चाहता है, लेकिन इसको सही गलत की अकल ही नहीं है। तो क्या आप ऐसे दोस्त की बात मानोगे या फिर आप उसे सही बात समझाओगे? मुझे मालूम है आपका जवाब क्या है। आप अपने इस मूर्ख दोस्त की बात को नहीं मानोगे और उसे समझाओगे। कोई दुश्मन आपकी बात कभी नहीं मानेगा, लेकिन दोस्त आपकी हर बात मानेगा। और यह मन आपका दोस्त है। बस छोटी सी गलती हो रही थी, इस मन की आपके हिसाब से चलना था, लेकिन अभी आप इस मन के हिसाब से चल रहे हो, इसीलिए जीवन में गलतियाँ हो रही है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे।
कि मन को नियंत्रण में कैसे लेकर आना है और यह बहुत ही आसान है क्योंकि मन तो आपका मित्र है। आप एक बार समझा कर देखिए, वह आपकी बात मान जाएगा। दोस्तों, मन के विज्ञान को शायद ही कोई इतने सरल और आसान शब्दों में आपको समझा पाएगा। मैंने पूरी कोशिश करी है कि कम और आसान शब्दों में आपके मन की प्रकृति समझा सकूं। क्या मैं अपने प्रयास में सफल रहा हूँ, यह बात मुझे सब्सक्राइब करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में कही गई बातों से आप सहमत हो तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय जोहार।